आज पीएम मोदी ने राष्ट्र को संबोधित किया। अपने संबोधन में उन्होंने पहले तो लॉकडाउन तीन मई तक बढ़ाए जाने की जानकारी दी, फिर देशवासियों से अपील की कि वे कोरोना वायरस से बचने के लिए आयुष मंत्रालय द्वारा जारी immunity बढ़ाने के टिप्स जरूर फॉलो करें। दरअसल केंद्र सरकार के आयुष मंत्रालय ने 10 ऐसे घरेलू नुस्खे बताए हैं जिन्हें अपनाकर आप अपनी और परिवार की immunity बढ़ा सकते हैं, शरीर को अंदर से मजबूत बना सकते हैं और कोरोना संक्रमण से अपनी सुरक्षा और पुख्ता कर सकते हैं। कोरोना से बचने के लिए आयुष मंत्रालय द्वारा जारी वो 10 टिप्स क्या हैं, आपको हम इस वीडियो में विस्तार से बताएंगे। उससे पहले हमें आपको बता दूं कि यदि आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। वैसे तो सोशल मीडिया पर आपको इसके कई तरीके बताए जाते हैं, इनमें से कई फर्जी भी होते हैं जिन्हें अपनाना नुकसानदायक साबित हो सकता है। इसलिए लोगों तक सही जानकारी पहुंचाने के लिए भारत सरकार के आयुष मंत्रालय ने 10 तरीकों की सूची तैयार की है। इसमें बताया गया है कि बदलते मौसम और कोरोना संक्रमण के बीच इन दिनों आपको क्या करना चाहिए, कैसे अपनी और अपने परिवार की immunity बढ़ानी चाहिए। इस पूरे दस्तावेज को केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने भी शेयर किया है ताकि हर बच्चा और उसके पेरेंट्स इससे वाकिफ हो सकें। यहाँ हम आपको मंत्रालय द्वारा बताए गए वे सभी 10 तरीकों के बारे में विस्तार से बताएंगे। सबसे पहले कोशिश करें कि दिन भर में जितनी बार भी पानी पिएं उसे हल्का गर्म करके ही पिएं। खास तौर पर ठंडे पानी से फिलहाल परहेज रखें क्योंकि बदलते मौसम में ये आपको बीमार बना सकता है। रोज कम से कम 30 मिनट का समय सिर्फ अपने लिए निकालें। इस बीच योगासन, प्राणायाम और ध्यान लगाएं। परिवार के साथ रहते हैं तो घर के अन्य सदस्यों को भी ऐसा करने के लिए कहें। इससे तन और मन दोनों तंदुरुस्त होगा। immunity बढ़ाने के लिए क्या करें? इन दिनों आप जो भी खाना खा रहे हो कोशिश करें कि उनमें हल्दी, जीरा, धनिया और लहसुन का इस्तेमाल जरूर हो। ज़्यादा तेल, बटर वाले खाने से परहेज रखें। हो सके तो च्यवनप्राश का एक डब्बा ले आएं। रोज सुबह उठकर फ्रेश होकर एक चम्मच करीब 10 ग्राम च्यवनप्राश जरूर खाएं। घर के हर सदस्य को रोजाना एक चम्मच च्यवनप्राश खाने के लिए दें। immunity बढ़ाने के तरीकों में हर्बल चाय बहुत फायदेमंद है। दिन में कम से कम एक या दो बार हर्बल चाय या काढ़ा पिएं। यदि आपको काढ़ा बनाना नहीं आता है तो आपको बताते हैं कि आप घर पर ही कैसे काढ़ा बना सकते हैं। इसके लिए पानी में तुलसी, दालचीनी, काली मिर्च, सूखी अदरक, मुनक्का मिलाकर अच्छी तरह धीमी आंच पर उबालें। स्वाद के अनुसार इसमें गुड़ या नींबू का रस मिला सकते हैं। दिन में कम से कम एक या दो बार हल्दी वाला दूध पिएं। 150 मिलीलीटर गर्म दूध में करीब आधी छोटी चम्मच हल्दी मिलाकर पिएं। रोज सुबह और शाम नाक के दोनों छिद्रों में तिल का तेल या नारियल का तेल या घी लगाएं।
ध्यान रहे इसकी मात्रा बहुत ज़्यादा ना हो। एक बड़ा चम्मच तिल का तेल या नारियल का तेल मुंह में लें। ध्यान रहे इसे पीना या गटकना नहीं है। इसे दो से तीन मिनट के लिए मुंह में घुमाएं और फिर थूक दें। फिर हल्के गर्म पानी से कुल्ला कर लें। यह प्रक्रिया दिन में एक या दो बार की जा सकती है। अगर गले में खराश, सूखा कफ है तो दिन में एक बार स्टीम ले सकते हैं। पुदीने की कुछ पत्तियां और अजवाइन को पानी में गर्म करके इसका स्टीम लें। गुड़ या शहद के साथ लौंग का पाउडर मिलाकर इसे दिन में दो से तीन बार खाएं। हालांकि अगर सूखा कफ या गले में खराश की समस्या लंबे समय तक रहती है तो बेहतर तो यही होगा कि आप किसी डॉक्टर को दिखाएं। तो ये थे आयुष मंत्रालय द्वारा बताए गए दस वो घरेलू नुस्खे जिन्हें आप अपनाकर आप अपने immunity सिस्टम को दुरुस्त कर सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा ये आप कमेंट करके जरूर बताएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं। धन्यवाद।